श्री राधे। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। मैं विजेंद्र आज आपके लिए श्री महात्मा बुद्ध जी की प्यारी सी कथा लेके आया हूँ। कथा का शीर्षक है कि हम दूसरे के दोष देखते रहते हैं, लेकिन संत की नज़र अलग हो जाती है। संत की दृष्टि की ये कथा है। हम जैसे लोग बस सुने, करना मुश्किल है, कर पाए तो अच्छा है। वैसे आज के समय में इतना पॉसिबल नहीं है कि कोई हमारा बुरा करे और हम उसको माफ़ कर दें, इम्पॉसिबल है। लेकिन फिर भी कथा सुनिए। महात्मा बुद्ध के एक शिष्य ने एक दिन भगवान के चरणों में प्रणाम किया, हाथ जोड़कर खड़ा हुआ। भगवान ने कहा कि क्या चाहते हो? शिष्य बोला, यदि भगवान आज्ञा दें तो मैं देश में घूमना चाहता हूँ। बुद्ध ने कहा, लोगों में अच्छे बुरे सब प्रकार के मनुष्य होते हैं। बुरे लोग तुम्हारी निंदा करेंगे और तुम्हें गालियां देंगे, तब तुम्हें कैसा लगेगा? शिष्य ने कहा, मैं समझ लूँगा कि बहुत भले लोग हैं, क्योंकि उन पर मुझ पर, क्योंकि उन्होंने मुझ पे धूल नहीं फेंकी, थप्पड़ तो नहीं मारे। बुद्ध भगवान बोले, उनमें से कुछ लोग धूल भी फेंक सकते, थप्पड़ भी मार सकते हैं। शिष्य ने कहा, मैं उन्हें भी इसलिए भला समझूंगा कि उन्होंने मुझे डंडे तो नहीं मारे। भगवान बुद्ध कहे कि अगर डंडे मारने वाले दस पांच मनुष्य मिल गए तो? शिष्य ने कहा, वे मुझे हथियारों से नहीं मारते, इसलिए वे फिर भी मुझे भले जान पड़ेंगे। भगवान बुद्ध ने कहा, देश बहुत बड़ा है, जंगल में ठग डाकू रहते हैं, डाकू तुम्हें हथियारों से मार सकते हैं। शिष्य बोले, वे डाकू भी मुझे दयालु जान पड़ेंगे, क्योंकि उन्होंने मुझे जीवित तो छोड़ा, हथियारों से मारा ही, बट जिंदा तो हूँ। बुद्ध ने कहा, ये कैसे जान सकते हो? डाकू तुम्हें जीवित छोड़ देंगे, मार भी सकते हैं। शिष्य ने कहा, ये संसार दुख स्वरूप है, इसमें बहुत दिन जीने से दुख ही दुख है। आत्महत्या करना तो बड़ा महापाप है, लेकिन कोई दूसरा मार दे तो ये उसकी दया ही तो है। शिष्य की बात सुन के भगवान बुद्ध बड़े खुश हुए। उन्होंने कहा, अब तुम पर्यटन करने योग्य हो गए हो। सच्चा साधु वो है जो कभी किसी दशा में किसी का बुरा नहीं करता, जो दूसरे की बुराई नहीं देखता, जो सबको भला ही समझता है, वही परिव्राजक होने योग्य है। दूसरों को बुरा समझना, दूसरों की निंदा करना, दूसरों के दोष देखना, छानबीन करना सबसे बड़ा दोष है। इसलिए इस दोष से बच के रहना चाहिए। तो छोटी सी कहानी पढ़ने को मिली, अच्छी लगी, आपके सामने लेके आया। आगे भी कुछ कथा कहानी किससे प्रसंग लाता रहूँगा। आज की कथा को यही विराम। आपको प्रणाम। जय श्री राम, जय जय श्री राधे।